नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. एक दिन आगे और इस माह का आज अंतिम दिन, अगस्त महीना आज अंतिम दिन। आज प्रातःकाल आधे घंटे, मतलब भाद्रपद लगने से पहले रक्षाबंधन जरूर बांधा जा सकता है। यही आज वाला जो मुहूर्त है ये सबसे सर्वोत्तम मुहूर्त कहा जाएगा। तो आज आप लोग राखी जरूर बांधें अपने अपने भाइयों को। मैंने इसका विशेष मुहूर्त कल वाले कार्यक्रम में बताया है। क्या तिलक बनाना है, तिलक में क्या मिलाना है, इस पर भी हमने कल वाले rashifal में सब कुछ डिटेल दिया है। तिलक बनाने में हर राशि की माताएं बहनें क्या मिलाएं, आप वहां से इसको उठा सकती हैं। आज हमसे आप मुलाकात कर सकते हैं गाज़ियाबाद में। गाज़ियाबाद में मिलने के लिए आप लोग कार्यालय के नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah.
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह पूर्णिमा तिथि सुबह सात बजकर पांच मिनट तक, इसके बाद भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष प्रतिपदा तिथि लग जाएगी। चंद्रमा कुंभ राशि में पंचक लगा हुआ है। नक्षत्र रहेगा आज का शतभिषा, योग रहेगा सुकर्मा। तदनुसार दिनांक 31 अगस्त दिन गुरुवार। गुरुवार को राहु काल का समय कृपया नोट कर लें, दोपहर डेढ़ से तीन। इस समय कोई भी नए और शुभ काम का आरंभ आपको नहीं करना चाहिए। और गुलिक काल का समय नोट कर लीजिएगा। गुलिक काल का समय रहेगा प्रातःकाल नौ बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल में आप किसी भी नए और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। हर काम आपके बनते हैं और शुभता आपको अवश्य प्राप्त होती है। अब शुरुआत करेंगे सबसे सटीक गोचरीय तर्क के साथ भविष्यवाणी। आज चंद्र शनि का विष योग है। राहु के नक्षत्र में आज का चंद्रमा है।
तो आज जो भी आप लोगों को प्राप्त होने वाला है वो कुंभ से संचालित होगा, जहां चंद्रमा आज विराजमान है। कुंभ राशि में चंद्र शनि की युति है आज, और यहीं से आपके गोचर का फल निर्धारित होता है। आइए जानते हैं सबसे पहले मेष राशि का राशिफल। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन लाभ स्थान पे चंद्र और शनि की युति के कारण लाभ मार्ग प्रभावित करेगा। लाभ के रास्ते में मानसिक चिंता बढ़ सकती है। व्यापार के लिए समय अच्छा रहेगा। रिस्क लेने की आज कुवत आपके अंदर जागृत होगी। आज आप रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए बात करें तो मेहनत से भागना भारी पड़ेगा। बॉस प्रसन्न रहेंगे अगर आप मेहनत करते हैं, तभी आपका लाभ आप तक पहुंच पाएगा। अचानक दोपहर के बाद किसी किसी विषय पर कुछ उतार चढ़ाव महसूस हो सकता है। बात प्राइवेट सेक्टर की करें तो आज यात्रा से भी आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि चंद्रमा लाभ स्थान पर हैं और चंद्रमा यात्रा के जनक होते हैं। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए परिणाम अनुकूल रहेगा। जो भी मेहनत आप कर रहे हैं उसका आपको पूर्ण लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल अनोखा है। आज का दिन एक दूसरे के प्रति सहज भाव से अंतरंगता रहेगी। लव लाइफ के मैटर पर थोड़ा सोच समझ कर निर्णय लेना होगा। शनि की भी दृष्टि और चंद्रमा की भी दृष्टि आज पंचम भाव पर पड़ रही है। मानसिक परेशानी आज लव लाइफ में बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, घुटने की तकलीफ आज परेशान करेगा। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज तीन पौधों में जल देना आपके लिए परम शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। वृषभ राशि, चंद्रमा का संचरण आपकी राशि में आज दसम भाव में विराजमान है चंद्रमा टेंथ हाउस में, लिहाजा पढ़ाई के लिए समय अनुकूल नहीं है। पंचम से छठे है, शिक्षा नहीं हो पाएगी। शिक्षा का प्रभाव आज कुछ नकारात्मक अपने आप हो रहा है। किसी बात पर खास तौर पर मन विचलित रहेगा।
आज का दिन चंचलता आपकी बढ़ रही है। व्यापार अच्छा रहेगा। बिजनेस में बहुत मेहनत करेंगे आज। बिजनेस की स्थिति अनोखी रहेगी। बिजनेस में कुछ बहुत शुभ होने जा रहा है। आज का दिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए सुपर मेहनत का रहेगा। यात्रा से विशेष लाभ होगा। धन की स्थिति सुदृढ़ रहेगी। सरकारी क्षेत्र की बात करें तो आज मानसिक तनाव हो सकता है। कोई काम हाथ से निकल जाएगा। बॉस के साथ विवादास्पद स्थिति आ रही है। पति पत्नी के बीच सप्तम से चौथे में चंद्रमा का संचरण, किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप, स्त्रियों के लिए सौतन संताप, पुरुषों के लिए स्त्री का भटकाव आज प्रदर्शित हो रहा है। अपने रिश्ते पर आपको फोकस करना होगा, रिश्ते को समय देना होगा। बात करें अगर स्वास्थ्य के मामले में तो आज माइग्रेन की समस्या होगी। वृषभ राशि वाली लोगों को आज प्रयोग के तौर पर माँ दुर्गा के समक्ष एक घी का दीपक अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मिथुन राशि, आज का दिन मिथुन राशि वालों के लिए चंद्रमा का संचरण नवम स्थान पर है, लिहाजा पढ़ाई के लिए तो समय ठीक रहेगा। नवम भाव पंचम से पंचम होने के कारण शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है, लेकिन व्यापार की बात करें तो यहाँ पर प्रभाव बहुत नकारात्मक हो सकता है। बिजनेस में कुछ भी इतना बेहतर नहीं है। बिजनेस को थोड़ा बल देना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति सुदृढ़ भी है और मजबूत भी है। प्राइवेट सेक्टर में आप अलग ऊंचाई छुएंगे, आपके लिए एक अलग तरह का आनंद आएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में आज कुछ क्षय होगा। दसम से द्वादश चंद्रमा है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ हाथ से काम निकल सकता है। मिथुन राशि वालों को आज काम को पकड़ कर रखना होगा।
दाम्पत्य जीवन विवाद की स्थिति आज पैदा करेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी दिखाई देगी। छोटी छोटी बातों पर आज विवाद की स्थिति आ सकती है। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा। परिस्थितियां एकदम से आपके पक्ष में हैं। सकारात्मकता बनी हुई है। स्वास्थ्य के मामले में आज हड्डियों की समस्या, यात्रा में चोट चपेट की संभावना और मानसिक विकार का योग बनता है। उपाय के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को दवा का दान शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए चंद्रमा का संचरण अष्टम भाव में आया है। अब देखिए, आठवां घर स्वतः दर्द का है। आंतरिक दर्द, गुप्त दर्द, एक ऐसा दर्द जो हम किसी को बता नहीं सकते। अष्टम में अगर शनि बैठे हैं तो आप कभी जीवन में अपने दर्द को किसी के समक्ष उजागर नहीं कर सकते। बहुत गुप्त दर्द देते हैं। तो आज चंद्र और शनि का विष योग अष्टम भाव में है। पढ़ाई नहीं हो पा रही है, पढ़ाई में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। पारिवारिक विसंगतियों के कारण शिक्षा प्रभावित हो रही है। व्यापार अनूठा है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं। बिजनेस में जैसा आपने विचार किया उसी तरह से आपको काम मिल रहा है। आज काम को विस्तार देने का भी संकेत मिलता है। बात प्राइवेट सेक्टर की करें तो आप कुछ बड़ा प्राप्त कर रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए कुछ बहुत बड़ा हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए प्रभाव आपका बढ़ रहा है। नौकरी में दक्षिण दिशा से ऑफर आएगा। सरकारी क्षेत्र में आपके लिए आज नए रास्ते खुलेंगे। प्रमोशन की खुशखबरी आज मिल जाएगी। दसम से एकादश में चंद्रमा का संचरण आज सरकारी क्षेत्र वालों के लिए अमोघ अस्त्र का कार्य करेगा।
दाम्पत्य जीवन की बात करें तो सप्तम से द्वितीय में चंद्र शनि की युति वाणी दोष पैदा कर रहा है कर्क राशि वालों के लिए। वाणी से कुछ गलत निकल जाएगा, सोच रहे हैं कुछ निकल गया कुछ, आपने बोला कुछ, सामने वाले ने लिया कुछ, और इसी स्थिति के कारण दाम्पत्य जीवन का प्रभाव दूषित हो रहा है। लव लाइफ मैटर यहां पर सुलझ जाएगा। जो भी दोनों के बीच विवाद थे आज उनको सुलझाने का दिन आ गया है। कर्क राशि वालों के लिए आज पति पत्नी के बीच तालमेल जबरदस्त बिठाया जा सकता है। एक दूसरे के प्रति भावनात्मक रूप से आप मजबूती प्राप्त कर रहे हैं दाम्पत्य जीवन में, लव लाइफ में। दाम्पत्य जीवन में बस वाणी अंकुश और लव लाइफ में कोई अंकुश नहीं, सब कुछ छुट्टा, आपका प्रभाव बढ़ा हुआ है। स्वास्थ्य के मामले में कर्क राशि वालों के लिए बस केवल आज पेट से संबंधित दिक्कत होगी, बाकी सब ठीक है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कर्क है? आज कर्क राशि वालों को अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। सिंह राशि, दिनांक 31 अगस्त, दिन गुरुवार। पढ़ाई के मैटर सप्तम में चंद्रमा और शनि की युति के कारण थोड़े से प्रभावी होंगे। पढ़ाई के मैटर में आज उतार चढ़ाव महसूस हो सकता है। शिक्षा बहुत अच्छी तो नहीं है, थोड़ा सा नियंत्रण में रहने की आवश्यकता है। व्यापार जबरदस्त है, बिजनेस में बड़ा प्रभाव है, बिजनेस की स्थिति सकारात्मक है। बिजनेस में कुछ अच्छा चल रहा है, उसी को आप गति दीजिए। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आज अनुकूल परिस्थितियां हैं, मैटर आपके पक्ष में है। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह का उतार चढ़ाव नहीं, किसी बड़ी उपलब्धि की तरफ आप बढ़ रहे हैं। आज काम आपका बनेगा। साझेदारी में अगर कुछ व्यापार वगैरह था तो उसमें थोड़ा ध्यान दीजिएगा। वैसे तो सरकारी क्षेत्र वालों की बात करें तो आज का दिन अनुकूल परिस्थिति पैदा करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में दसम से दसम में चंद्रमा की उपस्थिति है, तो तीन कार्य क्षेत्र जो मिलाकर हो गए, प्राइवेट, सरकारी और गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट और व्यापार, तीनों कार्य क्षेत्रों में आज का दिन हर जगह से आपको अनुकूलता दे रहा है। कार्यक्षेत्र में दबदबा कायम रहेगा, लाभ के अवसर आपको प्राप्त होंगे।
दाम्पत्य जीवन, भैया खेल तो सप्तम भाव में ही हुआ है चंद्र शनि का। आज एक दूसरे के प्रति बड़ा दुराव पैदा हो रहा है, छोटी छोटी बात पर विवाद बढ़ जाएगा। लव लाइफ बहुत सकारात्मक है, एक दूसरे के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा और समय एक दूसरे के साथ बहुत प्यार से बिताएंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, आंखों की समस्या और किडनी की समस्या हो सकती है। आज सिंह राशि वालों के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि सिंह है तो आज उपाय के तौर पर श्री हरि का ध्यान करना है। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। बस। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कन्या राशि, आज कन्या राशि वालों के लिए चंद्रमा का प्रभाव छठे भाव से संचालित होगा। छठा भाव गुप्त शत्रुओं का होता है, रोग और ऋण का होता है, कर्ज एवं बंधन आदि का होता है। शिक्षा भाव आपका बहुत सकारात्मक है, पढ़ाई में तो कहीं किसी तरह का उठापटक नहीं है, शिक्षा आप अच्छी तरह से पूरी करने जा रहे हैं। कन्या राशि व्यापार की बात करें तो उतार चढ़ाव सुबह थोड़ी देर तक रहेगा, लेकिन उसके बाद बिजनेस आपका बढ़ जाएगा। नक्षत्र स्वामी राहु अष्टम में बैठे हैं, तो छः और आठ का संबंध कन्या राशि वालों के लिए आज बन रहा है। लिहाजा कुछ बड़ा कर लेंगे, लेकिन ओवर थिंकिंग आज न करिएगा। बात करें प्राइवेट सेक्टर की तो आज रिस्क लेना आपके लिए भारी पड़ेगा, उतार चढ़ाव बढ़ेगा, काम में मन कम लगेगा, बॉस के साथ विवाद की स्थिति आज बन रही है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए आज बहुत अनुकूल रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको मेहनत का पूरा परिणाम प्राप्त हो रहा है और बेस्ट पार्ट कि आपके लिए बड़े रास्ते आज परमपिता परमेश्वर की अनुकंपा से खुलेंगे। लव लाइफ बस अब समय दे दीजिएगा, एक दूसरे के लिए रास्ते खुल रहे हैं। आज लव लाइफ में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की समस्या, घुटने की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? ओम दुम दुर्गायै नमः। ओम दुम दुर्गायै नमः। ओम दुम दुर्गायै नमः। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। ओम दुम दुर्गायै नमः। ओम दुम दुर्गायै नमः। ओम दुम दुर्गायै नमः। तीन बार पहले, तीन बार बाद में और बीच में जयंती मंगला काली का मंत्र बोल दीजिएगा। ना बोल पाए तो दस बार यही सुन लीजिएगा हमारा बोला हुआ काम पूरा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत तिरपन, फिफ्टी थ्री। कन्या राशि के बाद बाकी बची राशियों की जानकारी दें आपको, लेकिन बता दें कि आप हमसे कब कहां मुलाकात कर सकते हैं। और सात अक्टूबर से चौदह अक्टूबर गया जी में आप हमारे साथ पितरों की शांति के लिए अपना योगदान दे सकते हैं। गया जी में हम उपस्थित रहेंगे, आप लोग के साथ रहेंगे और आप लोगों की उपलब्धियों के लिए रहेंगे। अगर अब तक आप पितरों की शांति नहीं करवाए हैं तो आपके पास एक बड़ा मौका है, आप तुरंत संपर्क कर लीजिएगा। और देखिए इन सब की एक झलक, हम यूं गए और यूं आए।
आइए आपको बताते हैं संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम के बारे में। 3 और 4 सितंबर को चंडीगढ़, 9 और 10 सितंबर गुवाहाटी, 15 और 16 सितंबर लखनऊ, 17 और 18 सितंबर पटना, 19 और 20 सितंबर सिलीगुड़ी, 21 और 22 सितंबर कोलकाता, 23 और 24 सितंबर रांची और 25 और 26 सितंबर सतना में आप संतोषी जी से मिल सकते हैं। मिलने के लिए नौ नौ एक ज़ीरो दो नौ एक आठ पाँच ज़ीरो पर अभी कॉल करें या नौ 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 ज़ीरो दो चार ज़ीरो नौ नौ पर व्हाट्सएप करें। वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है।
एक बार फिर से आप सबका बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आप लोग jyotish disha satya ki raah, सबसे सटीक भविष्यवाणी गोचर के तर्कों के साथ आप सबके सामने सबसे विस्तार से सिर्फ यहाँ मिलता है। इसीलिए आप लोगों से कहते हैं कि अपने रिश्तेदारों को भी आप लोग इसे फॉरवर्ड किया करिए, जिससे उनका भी दिन शुभ हो और उन्हें भी ज्योतिष विज्ञान का लाभ मिले और आपको दुआ मिले, आशीर्वाद मिले। आइए चर्चा कर लेते हैं अब तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए ये संचरण चंद्रमा का गोचर एकादश, तुला राशि वालों के लिए यह गोचर पंचम भाव में है, जो एकादश भाव पर दृष्टि डाल रहा है। पंचम भाव वैसे भी शिक्षा आदि का ही होता है, लिहाजा आज पढ़ाई तो आपकी बहुत अनोखी है और बेहतर है। शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है, पढ़ाई आप बहुत अच्छी कर रहे हैं। चर्चा व्यापार की करें तो यहाँ पर लाभ के लिए आप कुछ गलत रास्ते अख्तियार करेंगे। आज शनि की दृष्टि है ना एकादश पर, एंगल देखिए, ये है अतीन्द्रिय ज्ञान। यहाँ पर भगवान कुछ हमें बताता है। और भाई साहब तुला राशि है ना, गो मतलब चैलेंज कर रहा हूं, ठोक कर चैलेंज कर रहा हूं, आप शाम को मिलाइएगा और आप आज हुक एंड क्रुक ना अपनाएं तो कहिएगा। आज आप लाभ के लिए गुप्त रास्ते अख्तियार कर सकते हैं। व्यापार में लाभ मार्ग आपका आज प्रशस्त हो रहा है। बोलो शनिदेव महाराज की जय। आज आपका दिन लाभ स्थान को मजबूती प्रदान करेगा। लाभ मार्ग आपका आज मजबूत होगा। व्यापार थोड़ा सा गति दीजिएगा और रुके धन की प्राप्ति के लिए प्रयास करिएगा। दो चीजें आपको ध्यान देना है। बात अगर प्राइवेट सेक्टर की करें तो आपके लिए आज कुछ बड़े मैटर खुल रहे हैं। आज काम में मन कम लगेगा। बॉस के साथ किसी पुराने विवाद पर आज बहस हो सकता है।
मामला आपके हाथ से बाहर जा रहा है। कई तरह की चिंताएं हो सकती है। सरकारी क्षेत्र में स्थिति आपके अनुसार है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत स्ट्रांगली आपके लिए आज हेल्पफुल रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर आप पर आज मेहरबान रहेगा। किसी तरह की दिक्कत आज गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं होगी। आज का दिन सरकारी क्षेत्र वालों के लिए वर्कलोड को बहुत ईजिली हैंडल करने का है। मैरिड लाइफ की बात करें तो सप्तम से एकादश भाव में चंद्रमा बैठे हैं। बच्चों को लेकर के आज कुछ विशेष लाभ होगा। दाम्पत्य सुख बढ़ेगा। आज तुला राशि वाली महिलाओं को अपने पति में परमेश्वर का ही सुख दिखेगा, परमेश्वर का ही अक्स दिखेगा। लव लाइफ, यहाँ पर विकार आ रहा है, यहाँ स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। यहाँ पर विकार आएगा क्योंकि पंचम में ही विष बना है। आज गोचर में पंचम भाव में ही विष बना है और पंचमेश स्वग्रही हैं लेकिन वक्री हैं। तो तुला राशि वालों के लिए कुछ दिन के लिए आज हो सकता है कि एक दूसरे को लव लाइफ में ब्लॉक कर दे। अस्थाई नहीं है ये, अस्थाई है। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और घुटने की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए तुला राशि वालों के लिए? ओम गंगणपतये नमः। ग्यारह बार इसका जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, बहुत अनोखा दिन है। शिक्षा क्षेत्र के लिए आज दिव्य है। चतुर्थ भाव में आज आपके चंद्र शनि की युति है। पंचम से द्वादश, पढ़ाई में मेहनत लगेगा, हालांकि बहुत थके थके से महसूस करेंगे, लेकिन फिर भी शिक्षा आपकी आज चलेगी। शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय आज थोड़ा सा उल्टा और चढ़ाव वाला रहेगा, लेकिन बिजनेस में आप आगे बढ़ जाएंगे, परिस्थितियों को आप साध लेंगे। बिजनेस आज गति प्राप्त करेगा, आपका प्रभाव आज अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को थोड़ा सोच समझकर निर्णय लेना होगा। उतार चढ़ाव बढ़ सकता है।
अपने आप पर काबू रखें। अगर प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं तो आप परिवर्तन के लिए आज विचार न करिएगा। चतुर्थ भाव में चंद्र शनि का विष योग है आज। सरकारी क्षेत्र में शनिदेव का प्रभाव चूंकि दसम भाव पर पड़ रहा है आज और चंद्रमा साथ में है, दसम पर शत्रु दृष्टि से शनिदेव देख रहे हैं। मन मुटाव की स्थिति आ सकती है बॉस के साथ आज। किसी पुरानी बात को लेकर के आज विवादास्पद स्थिति आ सकती है। आज कार्यक्षेत्र में दुराव आएगा, थोड़ा सावधानी बरतने की आवश्यकता है। बात करें अगर दाम्पत्य जीवन की तो पति पत्नी के बीच तालमेल की आज मजबूती रहेगी, एक दूसरे में आज मजबूती रहेगी। आज का दिन पति पत्नी एक दूसरे को समर्पित भाव से देखेंगे। लव लाइफ, यहाँ पर मैटर गड़बड़ होगा। पंचम से द्वादश में चंद्रमा है, आज प्रेम का क्षय है, आज कोई सेंध लगाएगा, आज एक दूसरे के लिए भाव नहीं पैदा होगा, कुछ न कुछ बात ऐसी आएगी जो परेशान करेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंखों की समस्या देगा। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज के दिन को शुभ करने के लिए, अच्छा हाँ, और हार्ट की प्रॉब्लम भी हो सकती है। चतुर्थ में है ना शनि चंद्रमा, चतुर्थ भाव छाती का होता है। प्रयोग के तौर पर आज वृश्चिक राशि वालों को दाहिनी हथेली पर सरसों का तेल लेकर किसी पौधे के नीचे डालना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। धनु राशि, बहुत सकारात्मक प्रभाव आपका है, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में आपका प्रभाव बढ़ रहा है, शिक्षा के क्षेत्र को आज ऊंचाई छुएंगे, शिक्षा में कुछ बड़ा होगा। व्यापार के लिए क्या करें? बिजनेस में मैटर थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है। थर्ड हाउस में आपके चंद्रमा है आज, दसम से नवम में है। भाग्य के सहारे बैठने का मन करेगा, इच्छा ही नहीं होगी कि काम करें तो बिजनेस कहां से चलेगा भैया। आज धनु राशि वालों का व्यापार प्रभावित होगा, ग्राहक कम आएंगे, मन खिन्न रहेगा, शाम को मन बड़ा उचाट उचाट सा हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए अगर बात करें तो धनु राशि वालों को आज मेहनत से भागना भारी पड़ेगा। आज स्थितियां धन की तो अच्छी हैं, लेकिन आपको मेहनत जबरदस्त करना होगा।
आज का दिन नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होने का है। सरकारी क्षेत्र में यात्रा से लाभ, बॉस की प्रसन्नता, नया वर्कलोड बढ़ेगा। छुट्टी आदि के लिए पैरवी आज कर सकते हैं, काम आपका बन जाएगा। कुछ कोर्ट कचहरी के मैटर अगर हुए थे तो उसको आज सुलझाने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन सप्तम से नवम में चंद्रमा है, तो किसी भी चीज को समय पर आज नहीं छोड़ना है, आज इनिशिएट करना है मैरिड लाइफ के मैटर पर। ध्यान दीजिएगा, जैसे अगर कोई बात पति पत्नी के बीच में आ गई है तो आप वेट ना करिए कि चार छः दिन रुक जाएं, अपने आप समझ में आएगा। नहीं, आज इनिशिएट करिए, छेड़िए तो मामला बन जाएगा। आज देखिए इतना गहराई से मैं बता रहा हूँ क्योंकि भाग्य है ना, तो भाग्य के सहारे छोड़ेंगे, शनि वहाँ छुड़वा सकता है, संभावनाएं हैं। लव लाइफ बम बम, आज गुप्त लाभ है, डेट वोट पे जाने की संभावना है, अंतरंगता क्लोजनेस बढ़ेगी। स्वास्थ्य, धनुराशि, कमर दर्द और लीवर की प्रॉब्लम है। उपाय के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मकर राशि, दिनांक 31 अगस्त, दिन गुरुवार। चंद्रमा द्वितीय भाव में आपके विराजमान हैं। शिक्षा की स्थिति हर कदम पर आपके लिए लाभदायक है। पढ़ाई आप बहुत शुभ स्थिति में कर रहे हैं। शिक्षा बहुत अच्छी आज चल रही है। वाणी में ओज आएगा, तेजी आएगी। व्यापार की बात करें तो बिजनेस गजब का उठ रहा है। बिजनेस में आपको अच्छे अवसर मिल रहे हैं। बिजनेस का लाभ आपको अनोखे अंदाज में मिलेगा। हर कदम पर आपके लिए आज नए कुछ न कुछ प्रभाव मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो द्वितीय भाव के चंद्रमा की स्थिति दसम से पंचम में है, लिहाजा आज धन लाभ तो होना ही होना है।
बॉस से अगर कुछ लेने के लिए विचार किए थे तो आज आप मांग सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए कुछ आज बड़ा और नया रास्ता खुलेगा। नई नौकरी की संभावनाओं को भी तलाशने के लिए दिन उत्तम है। सरकारी क्षेत्र की बात करें तो आज का दिन गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन के लिए आज थोड़ी सी दिक्कतें हो सकती हैं। द्वितीय भाव में आज चंद्रमा शनि है। मकर राशि वालों की मैरिड लाइफ में आज उतार चढ़ाव बढ़ेगा, दूरी आ जाएगी अचानक से। जैसे कोई अब द्वितीय भाव में देखिए विष बना है, द्वितीय भाव ही हमारे कुटुंब का होता है और सबसे नज़दीक कुटुंब हमारी पत्नी या हमारा पति होता है। आज मकर राशि की महिलाओं के लिए जिम्मेदारी अचानक से बढ़ रही है। प्रभाव आपको बढ़ाना पड़ेगा। मकर राशि वालों को आज प्रभाव बढ़ाना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में अपना वर्चस्व बढ़ाना पड़ेगा, मतलब शक वगैरह एकदम ना करिएगा। लव लाइफ, यहाँ स्थितियाँ ठीक हैं, समझदारी से काम करेंगे और काम आपका बन जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज मकर राशि वालों को प्रयोग के तौर पर शिवलिंग पर शहद चढ़ाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कुंभ राशि, आपकी ही राशि में आज चंद्रमा संचरण कर रहे हैं। दिन आपका ही है, बिंदास रहिएगा। शतभिषा नक्षत्र है, तृतीय भाव में आपके नक्षत्र स्वामी बैठे हैं आज के गोचर के। पढ़ाई में जल्दीबाजी घातक है। कोई प्रश्न पत्र आदि अगर देना होगा, इंटरव्यू आदि देना होगा तो आप थोड़ा ठहर कर काम करिएगा। शनि और राहु यही चाहते हैं। शिक्षा आपके लिए अनुकूल है, पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं है। बात व्यापार की करें तो आज बिजनेस का समय कहा जाएगा। बिजनेस अच्छा चलेगा, अनुकूलता बिजनेस के मामले में बनी हुई है। कार्यक्षेत्र में आपका दबदबा रहेगा, आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व बढ़ा हुआ है। प्राइवेट सेक्टर में आज का दिन यात्रा से लाभ देगा। आज कहीं नई जगह जो है ज्वाइनिंग वगैरह के लिए कदम बढ़ा सकते हैं। कुछ पुराना प्रभाव उसको बढ़ाने की आवश्यकता है।
जितना अपने आप को मजबूती ला सकते हैं उतना लाएं। दाम्पत्य जीवन, पत्नी और पति के बीच तालमेल की थोड़ी बहुत कमी। अब कुंभ राशि है, सातवें में स्थितियां वैसे भी बस सूर्य के साथ थोड़ा सा नोक झोंक तो रहेगा। शनि की दृष्टि है तो मैरिड लाइफ बहुत अच्छी नहीं है। लव लाइफ की बात करें तो आज का दिन बुध के सकारात्मक प्रभाव के चलते सब कुछ बहुत शुभ है, प्रभाव आपका अच्छा रहेगा। मैरिड लाइफ, लव लाइफ। और अब आइए जान लेते हैं आपके लिए खास स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के मैटर पर आज कुंभ राशि वालों को जुकाम खांसी के साथ साथ खा बैक की प्रॉब्लम, हड्डियों की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? ओम नमः शिवाय का ग्यारह बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। अंतिम राशि मीन, समय अनुकूल रहेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार बेहतर चल रहा है, बिजनेस में रुके कार्य गतिमान हो रहे हैं। बिजनेस को आज आप बहुत तेजी से लेकर जाएंगे। आज का दिन व्यापार में आपके लिए बहुत अनुकूलता देगा क्योंकि आप मेहनत बहुत करेंगे। आपकी मेहनत का परिणाम आज आपको दिखेगा। दसम से तृतीय अर्थात द्वादश स्थान पर चंद्र शनि है। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आज काम में मन नहीं लगेगा। आज किसी न किसी बात पर उतार चढ़ाव और समस्याएं अचानक आपके समक्ष उपस्थित हो जाएंगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ सरकारी मशीनरी से भी जो है उलझन बढ़ेगी आज। सरकारी क्षेत्र की बात करें तो आज यहाँ पर खास मेहनत आपको बढ़ाना होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभ प्रभाव तभी दे पाएगा जब आप मेहनत बढ़ाएंगे। दाम्पत्य जीवन में सप्तम भाव का स्वामी बुध अच्छी पोजीशन पर है, तो यहां से संतुलन बनेगा सप्तमेश के कारण, अन्यथा सप्तम से छठे में चंद्र शनि की युति आज बेड पर, रात में बेड पर, बिस्तर पर युद्ध तय है मीन राशि वालों को।
आज बिस्तर पर युद्ध तय है, सोच समझ करके वाणी को खोलिएगा। लव लाइफ संतुलित है, अवसर देगा, प्रपोज करिए, विवाह की चर्चा जरूर कर लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर मीन राशि वालों को ओम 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 तीन बार इसका जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। गोचर के द्वारा कैसे हमें फल मिलता है, इसका विस्तार से हमने आपके समक्ष चर्चा की। पहले आइए जान लेते हैं आज का सक्सेस की। उल्टे हाथ के इंडेक्स फिंगर में सरसों का तेल लगाकर अपने कंठ को छू दें और ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः, ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः तीन बार इसका जाप कर लीजिए, काम पूरा। आगे बढ़ेंगे और अब जानेंगे आज का भाग्याक्षर। दिनांक 31 अगस्त दिन गुरुवार का भाग्याक्षर। मेष, भाक्षर, वृषभ, हा, मिथुन, साक्षर, कर्क, छोटा आ, सिंह, वाक्षर, कन्या, चा, तुला, पाक्षर, वृश्चिक, था, धनु, गाक्षर, मकर, हा, कुंभ, वाक्षर, मीन, the. ये आपके शुभ भाग्याक्षर जिन्हें सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रख लीजिए। 24 घंटे के लिए रखना है। कल वाले भाग्याक्षर को दो भागों में कर कर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा, काम पूरा हो जाएगा। अनोखे अंदाज में आपको लाभ मिलेगा।
आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का स्पेशल, महा स्पेशल शुभ आयुष्मान भवः। दिनांक 31 अगस्त को पैदा हुए लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं, जन्मदिन मुबारक हो। क्या रहेगा स्पेशल आपके लिए पूरे वर्ष को शुभ करने का उपाय? तीन बच्चों को खाना खिला दीजिएगा, दो बच्चों की शिक्षा में मदद कर दीजिएगा और इसके बाद किसी ज़रूरतमंद को पाठ्य पुस्तक आदि भी दे दीजिएगा, काम आपका पूरा हो जाएगा। अब जान लेते हैं स्पेशली जिसका आज मैरिज एनिवर्सरी है। पति पत्नी मिलकर पीपल की तीन परिक्रमा कर लें क्लॉकवाइज, दो जरूरतमंदों को भोजन करा के वस्त्र आदि दे दें, किसी मंदिर जाकर रुद्राभिषेक करवाएं और पुजारी जी को वस्त्र आदि से सुशोभित करें, बस काम पूरा हो जाएगा। बहुत आभार आपका व्यक्त करते हैं, हमें अनुमति दीजिएगा, लेकिन जाते जाते फिर से आपको बता दें तीन और चार सितंबर को हम मुलाकात करेंगे आपसे चंडीगढ़ में, उसके बाद गुवाहाटी और फिर लखनऊ से लेकर सतना तक किन किन शहरों में आ रहे हैं बता दूं आपको। लखनऊ, पटना, सिलीगुड़ी, कलकत्ता और कलकत्ता के बाद रांची, रांची के बाद सतना और सतना से फिर गाज़ियाबाद। ये सितंबर महीने के टूर हैं। वैसे आ, संभावना है कि हम मुंबई पुणे भी सितंबर लास्ट में आ जाएं, तो Appointment हर शहर का आप लोग लीजिए, बस देर मत करिएगा, समय जारी है। और हाँ, गया जी में भी बुकिंग चल रहा है। अगर आप पितरों की शांति चाहते हैं तो सात अक्टूबर से चौदह अक्टूबर बड़ा मौका है और ये पांचवा सत्र है जब आप गया जी में मिलकर हमारे साथ अपने पितरों की शांति की व्यवस्था कर सकते हैं। अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। नमस्कार, श्री राधे।
आइए आपको बताते हैं संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम के बारे में। 3 और 4 सितंबर को चंडीगढ़, 9 और 10 सितंबर गुवाहाटी, 15 और 16 सितंबर लखनऊ, 17 और 18 सितंबर पटना, 19 और 20 सितंबर सिलीगुड़ी, 21 और 22 सितंबर कोलकाता, 23 और 24 सितंबर रांची और 25 और 26 सितंबर सतना में आप संतोषी जी से मिल सकते हैं। मिलने के लिए नौ नौ एक जीरो दो नौ एक आठ पाँच जीरो पर अभी कॉल करें या नौ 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 जीरो दो चार जीरो नौ नौ पर व्हाट्सएप करें। वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।